दोस्तों नमस्कार, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। वैकेंसी न्यूज़ अपडेट लेकर एक बार फिर उपस्थित हूं दोस्तों। Vacancy NIT National Institute of Technology Surat की है और आईटीआई होल्डर इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कितनी सीटें हैं, क्या क्राइटेरिया रखा गया है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, सिलेक्शन की प्रोसेस क्या होगी, इन्हीं सब पर हम चर्चा करेंगे। सो आप इस वीडियो को कंप्लीट लास्ट तक ज़रूर देखना। नॉन टीचिंग पोस्ट पर वैकेंसी है दोस्तों और पूरी डिटेल से आपको बताएंगे, आप भी इसमें अप्लाई ज़रूर करें। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट रहेगी, चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। ये वीडियो अपने दोस्तों को फॉरवर्ड कर दीजिए ताकि जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं वो अप्लाई इसमें कर सके। आइए दोस्तों वैकेंसी की बात कर लेते हैं। देखो इसमें सबसे पहले जो पोस्ट है उसका नाम है सीनियर टेक्नीशियन। पे लेवल फोर में रखा जाएगा, सिक्स्थ पे कमीशन के अनुसार चौबीस सौ ग्रेड पे उसका है और लेवल फोर सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग माना जाएगा। अपर एज लिमिट थर्टी थ्री है, यानी 18 वर्ष से लेकर 33 वर्ष तक की एज है और ये एज अनरिजर्व कैंडिडेट्स के लिए होता है। रिजर्व कैंडिडेट जितने भी है उनको एज पर रिजर्वेशन छूट भी मिलेगी। कौन कौन सी ट्रेड या ब्रांच यहाँ पर एलिजिबल रहेगी तो देखो, chemical engineering, computer science, electronics, electrical और इंस्ट्रूमेंटेशन वाले एलिजिबल है। वहीं मैकेनिकल और सिविल वाले भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल, Electronics और इंस्ट्रूमेंटेशन का कॉमन है, जहाँ कुल सात सीटें हैं, पांच अनरिजर्व के लिए, एक एससी के लिए और एक ओबीसी के लिए रिजर्व सीट है, यानी कुल सात सीटें हैं। और दूसरा जो वैकेंसी है दोस्तों इसी में उसका नाम है टेक्नीशियन। पे लेवल थर्ड में रखा जाएगा, ग्रेड पे दो हज़ार और अपर एज लिमिट सत्ताईस वर्ष, यानी एज लिमिट अट्ठारह से सत्ताईस वर्ष है, जो कि अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है। तो यदि आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको एज पर रिजर्वेशन छूट भी मिल जाएगी। यहाँ पर अगर बात करें पोस्ट की तो Electronics, इलेक्ट्रिकल और इंस्ट्रूमेंटेशन वालों की टोटल नौ सीटें हैं, जिनमें से चार अनरिजर्व के लिए है, चार ओबीसी के लिए है और एक सीट जो है वो हैंडीकैप रिजर्व रखा गया है यहाँ पर, यानी टोटल यहाँ पर जो है वो नौ सीटें हैं।
दोस्तों, अगर बात करें क्वालिफिकेशन की और साथ ही यदि फॉर्म अप्लाई करने की क्रूशियल डेट की, फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको एक चीज़ ध्यान रखना होगा कि ऑनलाइन अप्लाई करने के साथ साथ आपको इसका प्रिंट आउट भी सेंड करना होगा। ये जो आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इस एड्रेस पर आपको हार्ड कॉपी सेंड करना है, जिसके साथ में सेल्फ अटेस्टेड सभी डॉक्यूमेंट्स भी सबमिट करने हैं। फीस की पेमेंट और जो ऑनलाइन एप्लीकेशन आप भरेंगे, सबमिट करेंगे, उसका प्रिंट आउट आपको लेना है। सभी डॉक्यूमेंट्स सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपको इनके साथ लगाना होगा। किसी और जानकारी के लिए दोस्तों आप इस पूरे pdf नोटिफिकेशन को पढ़ें और अप्लाई करने से पहले इसके सारे डेटा जांच लेवें। एप्लीकेशन की दोस्तों जो फीस पेमेंट है वो पाँच सौ रुपये रखी गई है। यहाँ पर मैं बता देता हूँ आपको, एस सी, एस टी और रिजर्व कैंडिडेट जितने भी है, महिला कैंडिडेट जितने भी है, उन सबको फ्री रखा गया है, कोई फीस नहीं ली जाएगी। बाकी सभी से पाँच सौ रुपये की फ़ीस पेमेंट ली जाएगी। ऑफिशियल website पर विजिट करके आप ये सारे डेटा नोटिफिकेशन देख सकते हैं। क्रूशियल डेट की बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, तो यहाँ से 21 अक्टूबर से ऑनलाइन एप्लीकेशन इसके स्टार्ट हो जाएंगे। 2 दिसंबर 2022 इसके लिए लास्ट डेट रहेगी। जो हार्ड कॉपी प्रिंट आउट आपको सेंड करना है उसके लिए 12 दिसंबर 2022 लास्ट डेट रहेगी। किसी भी और जानकारी के लिए आप ये पूरा pdf नोटिफिकेशन पढ़ें, उसी के बाद फॉर्म अप्लाई करें। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो देखो, सबसे पहले सीनियर टेक्नीशियन के लिए वैसे तो दोनों के लिए लगभग कॉमन क्वालिफिकेशन रखी गई है। सीनियर टेक्नीशियन को ग्रुप सी में रखा जाएगा, जहां 2400 ग्रेड पे आपको बेसिक दिया जाएगा। यहाँ पर अगर दोस्तों मैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो तीन ऑप्शन आपको यहाँ दिए गए हैं। सबसे पहला, सीनियर सेकेंडरी हो साइंस में और कम से कम 60% आपके नंबर हो, आप भर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है सीनियर सेकेंडरी आपने किया हो, कम से कम 50% हो और एक साल या इससे ज़्यादा का ITI आपने किया हो, यानी बारहवीं जैसे आपने आर्ट या कॉमर्स से कर रखी हो कोई बात नहीं, लेकिन 50% नंबर होने चाहिए और साथ में आपका ITI होना चाहिए। तीसरा ऑप्शन है टेंथ पास हो आप सेकेंडरी, उसमें कम से कम 60% नंबर होने चाहिए और दो वर्ष का आपका ITI होना चाहिए।
और चौथा ऑप्शन है आपके पास डिप्लोमा हो। ठीक है, तो ये है सीनियर टेक्नीशियन के लिए। अब आपको मैं टेक्नीशियन का बता देता हूँ। टेक्नीशियन के लिए जो भी क्राइटेरिया है लगभग इनके जैसा ही है। तीन ऑप्शन, यहाँ भी चार ऑप्शन आपके सामने है। सबसे पहला सीनियर सेकेंडरी यानी बारहवीं आपने साइंस में कर रखा हो साठ परसेंट नंबर से, बारहवीं पचास परसेंट नंबर से हो तो एक वर्ष से या इससे ज़्यादा का आईटीआई हो। टेंथ में साठ परसेंट कम से कम नंबर हो तो दो वर्ष का आईटीआई या फिर डिप्लोमा हो। यानी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन दोनों के लिए सेम है। पोस्टों की संख्या के अकॉर्डिंग और एज के अकॉर्डिंग आप जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं।